इस वीडियो में हम टी not space discuss करेंगे। Logical space X tau is said to be T naught space if x and y are two points of X, then there exists a open set which contains one of them but not the other. जैसे कि आप सपोज करिए ये आपका एक्स टॉर्क टोपोलॉजिकल स्पेस है और इसमें से आपको दो पॉइंट्स ऐसे लेने हैं जो डिफरेंट हो। मतलब अगर आप एक्स और वाई दो ऐसे पॉइंट ले रहे हैं जो इसमें बिलोंग करते हैं, वो दोनों पॉइंट्स डिफरेंट होने चाहिए। और जब हम एक ओपन सेट ड्रॉ करेंगे तो उसमें एक ही पॉइंट लाई करेगा, दूसरा पॉइंट लाई नहीं करेगा। जैसे कि हम इस ओपन सेट की बात कर रहे हैं, सपोज करो ये ओपन सेट यहाँ पर जी है, इस जी ओपन सेट की बात कर रहे हैं तो उसमें हमारा जो है एक एक्स पॉइंट लाई करेगा बट वाई लाई नहीं करेगा। तो मतलब X will belong to G but Y will not belong to G. अगर हम कोई एक ओपन सेट सपोज करो एच की बात कर रहे हैं तो उसमें आपका वाई बिलोंग करेगा पर एक्स बिलोंग नहीं करेगा। इसका मतलब कि वाई जो है आपका वो एच में बिलोंग करेगा बट एक्स जो है वो आपका एच में बिलोंग नहीं करेगा। ये होती है आपकी टी नॉट की डेफिनेशन। उसके बाद एक एग्जाम्पल देखते हैं। Any discrete topological space X torque with, जहाँ पे एक्स के एलिमेंट दो या दो से ज़्यादा होने चाहिए, is the T naught space for X not equals to Y. उसमें जो आपका सिंगलटन सेट है, सिंगलटन सेट आपका एक ओपन सेट होता है, तो यहाँ पर जो आपका एक्स सिंगलटन सेट है वो बिलोंग कर रहा है टॉर्क में, such that X belongs to singleton X and Y belongs to singleton Y. यहाँ पर ये करेक्शन कर लेना, ये Y does not belong to singleton X आएगा। ये जो है आपका वो Y does not belong to single tex singleton X आएगा। ये यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है। तो इस फर्स्ट एग्जाम्पल का मतलब समझ लेते हैं पहले हम। आपके पास ये कोई एक एक्स टोपोलॉजिकल स्पेस है और यहाँ पर आप किसी पॉइंट, दो पॉइंट्स की बात कर रहे हैं एक्स और वाई, और हमने एक सिंगलटन एक्स की बात करी है। सिंगल टेन, सिंगलटन एक्स जो होता है आपका ओपन सेट होता है। अगर हम एक ओपन सेट यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो उस ये आपका सिंगलटन एक्स हो गया, ठीक है। तो इसमें आपका एक्स पॉइंट लाई कर रहा है बट वाई पॉइंट लाई नहीं कर रहा। और अगर आप यहाँ पे ड्रॉ करते हो कोई वाई तो उसमें वाई बिलोंग करेगा पर एक्स बिलोंग नहीं करेगा। तो ये एग्जाम्पल था आपका फर्स्ट। तो बेसिकली अगर ये आपका टी not space अगर आपके एग्जाम में आता है तो आपको इसकी जो डेफिनेशन है एक्स एंड वाई यहाँ से लेकर ये आपको डेफिनेशन याद होनी चाहिए। और इसीलिए मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। यहाँ पर जो एक्स का जो एलिमेंट है कि वो टू या टू से ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर आप टी not space को डिफाइन कर रहे हैं तो एटलीस्ट हमें आ, दो पॉइंट्स की ज़रूरत होगी बिकॉज़ हम, हमें दो पॉइंट्स हमें मिलेंगे तभी हम डिस्टेंस बता सकते हैं। एक पॉइंट से हम डिस्टेंस नहीं बता सकते, इसलिए डिस्टेंस को बताने के लिए हमें यहाँ पे एटलीस्ट दो पॉइंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, दो या दो से ज़्यादा भी हो सकता है। अब जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है टी नॉट स्पेस की वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जहाँ पे जो थ्योरम है वो देखते हैं। Theorem is a topological space X star is a to not space T naught space if and only if the closure of the distinct point of x are distinct for x not equals to y in x, जहाँ पे x का क्लोजर सिंगलटन x का closure is not is not equals to the singleton of y's closure. इसका मतलब आप दो कोई ऐसे पॉइंट्स ले रहे हैं टी नॉट स्पेस में से जिस जो आपस में इक्वल नहीं है, तो अगर हम उनके सिंगलटन सेट का क्लोजर करते हैं तो वो भी आप, आपस में इक्वल नहीं होंगे। इस थ्योरम, ये बहुत ही सिंपल थ्योरम है, इस थ्योरम को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है ओनली इफ पार्ट, फिर कन्वर्स पार्ट बाद में देखेंगे कि आपने एक्स और कोई टी नॉट स्पेस मान लिया है जिसमें से आपने दो ऐसे एलिमेंट ले लिए हैं एक्स के, और डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली ये जो है टी नॉट स्पेस है, तो हमें पता है कि अगर कोई ओपन सेट यहाँ पे लाई करेगा तो उसमें एक एलिमेंट होगा, दूसरा नहीं। तो हमने कोई भी ओपन सेट जी मान लिया है जो टॉर्क में बिलोंग कर रहा है, सच दैट उस जी में हमने मान लिया कि एक्स तो बिलोंग कर रहा है पर वाई बिलोंग नहीं कर रहा, और ये जी कहाँ है, ये खुद ही उस एक्स जो टोपोलो आपका टोपोलॉजिकल स्पेस है उसमें आपका ये जी बिलोंग कर रहा है। अब ये जो जी है वो हमने ओपन सेट माना है, तो जब उसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे एक्स माइनस जी, वो एक क्लोज्ड सेट बन जाएगा। और क्लोज्ड सेट की हमारे पास एक डेफिनेशन हो, अ, होती है कि अगर क्लोज सेट अगर हम ए का ले रहे हैं तो वो अपने क्लोजर के इक्वल होगा। अगर ए कोई क्लोज्ड सेट है तो वो अपने क्लोजर के इक्वल होगा। यहाँ पर x माइनस जी जो है आपका क्लोज सेट है, तो x माइनस जी अपने क्लोजर के इक्वल होगा। अब आगे डिस्कस करते हैं आपका जो कॉम्प्लीमेंट निकलेगा x माइनस जी, जैसे कि यह आपका टोपोलॉजिकल स्पेस था और ये आपका जी था, तो x, जी आपका ओपन था, तो x माइनस जी आपका ये हो जाएगा उसका कॉम्प्लीमेंट जो कि क्लोज है। तो अगर आप इसमें कह रहे हैं कि x बिलोंग कर रहा है तो इस जी में y तो बिलोंग कर, कर नहीं सकता, इसका मतलब उसकी कॉम्प्लीमेंट में y बिलोंग करेगा। तो हमने क्या बोला कि जो y है वो उसके कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग कर रहा है। अब y जो है हमने एक सिंगल, सिंगलटन सेट ले लिया y, जो कि आपका किसका सबसेट बन गया x माइनस जी का। सिंगलटन सेट है y का, उसमें सिर्फ एक एलिमेंट है y, तो वो आप इसका सबसेट बोल सकते हैं, x माइनस जी का वो सबसेट होगा। अब देन अगर हम दोनों का क्लोजर ले लेते हैं, y का क्लोजर लेंगे तो ये हो जाएगा और इसका क्लोजर लेंगे तो ये हो जाएगा, इसका क्लोजर भी आपस में उसका सबसेट होगा, और इसका जो ये क्लोजर है वो किसके इक्वल है, x माइनस जी। हमने यहाँ पे ये देखा क्योंकि ये क्लोज सेट था तो अपने क्लोजर के इक्वल हो गया।
एज एक्स माइनस जी में हमारा एक्स नहीं है, इस पार्ट में हमारा एक्स नहीं है क्योंकि जी में हमारा एक्स बिलोंग करता है। इसका मतलब अगर एक्स जो है एक्स माइनस जी में नहीं है तो एक्स जो है आपका सिंगलटन इसमें भी नहीं होगा। अगर सिंगलटन जो आपका वाई है जिसका क्लोजर हमने ले रखा है उसमें भी बिलोंग नहीं करेगा क्योंकि वाई आपका जो है एक्स माइनस जी में है, एक्स वहाँ पर इसमें बिलोंग नहीं करेगा। तो इसका मतलब कि जो एक्स है वो अपने क्लोजर एक्स के क्लोजर में बिलोंग करेगा और एक्स जो है वाई के क्लोजर में बिलोंग नहीं करेगा, ये तो हमें पता है। और हमने ये ये भी शो कर दिया कि जो एक्स है वो वाई के सिंगलटन वाई के जो सेट के क्लोजर में बिलोंग नहीं करेगा। इसका मतलब ये और ये दोनों आपस में अलग अलग हैं क्योंकि एक ऐसा एलिमेंट हमें मिल रहा है जो इसमें है पर इसमें नहीं है, इसका मतलब ये दोनों आपस में अलग अलग हैं। तो यही हमें शो करना था। नेक्स्ट अब हम कन्वर्स पार्ट प्रूफ करेंगे। अब हमने कन्वर्स पार्ट में एक्स और कोई टोपोलॉजिकल स्पेस मान लिया सच दैट कि अगर आप दो एलिमेंट्स आप अलग अलग लेते हैं तो उनका क्लोजर जो होगा वो अलग होगा। Without the loss of generality, इसका मतलब जो हमारा प्रिंसिपल है उस उसमें हम कोई चेंजमेंट ना करते हुए ये एज्यूम करते हैं कि कोई एक ऐसा एलिमेंट बिलोंग कर रहा है जेड हमारा एक्स में सच दैट कि वो जो z है वो उसकी क्लोजर में तो x के सिंगलटन के क्लोजर में तो बिलोंग करेगा पर y के सिंगलटन क्लोजर में नहीं बिलोंग करेगा। हम इसमें अब कन्वर्स पार्ट लेके ये जो है रिवर्स चल रहे हैं। यहाँ पे हम ये x मान के चले थे बट हमने इसको अभी x ना लेकर कोई एलिमेंट z मान लिया है कि वो आपके सिंगलटन x के क्लोजर में तो बिलोंग कर रहा है पर y के सिंगलटन क्लोजर में नहीं बिलोंग कर रहा है, क्योंकि अब हम ये मानकर चल रहे हैं। अब हमारे पास कन्वर्स पार्ट में ये चीज़ हमें पता है कि आपस में इक्वल नहीं है, ये आपस में इक्वल नहीं है तो एटलीस्ट एक एलिमेंट तो होगा जो इस एक में बिलोंग करेगा और दूसरे में नहीं बिलोंग करेगा। तो उस पर्टिकुलर एलिमेंट को हमने z मान लिया है जो इस एक में बिलोंग कर रहा है और दूसरे में नहीं। अब हमें ये क्लेम करना है कि जो x है वो इसके क्लोजर में नहीं बिलोंग कर रहा। जब आप ऊपर जो हमने इफ़ पार्ट प्रूफ किया था उसमें भी आप देखेंगे हम रिवर्स चल रहे हैं तो हमने ये चीज़ यहाँ पे लेकर चले थे, ये आप देख सकते हैं इधर ये, तो जस्ट रिवर्स चलना है और कुछ नहीं करना। तो हम क्या कर रहे हैं, अब हमें ये क्लेम करना है, ठीक है। अब इसके लिए हमने कॉन्ट्रडिक्शन कॉन्ट्रडिक्शन हम प्रूव करेंगे तो हम इसके जस्ट अपोजिट एक चीज़ मान के चलते हैं। यहाँ पर लिखा है कि x जो है, यहाँ पर लिखा है कि आपका जो x जो है वो बिलोंग नहीं कर रहा सिंगलटन y के क्लोजर में, बट हम यहाँ पे बोलेंगे कि वो बिलोंग कर रहा है। यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है तो आप यहाँ पे लिख लेना कि ये x बिलोंग करेगा सिंगलटन y के क्लोजर में। अगर ऐसा होता है देन जो ये आपका x है वो क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा। अगर आपका ये आप ठीक कर लेना, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, ये आप ये गलत मत करना, ये जो x है वो इसमें बिलोंग कर रहा है तो ये सिंगलटन x आपका सबसेट हो जाएगा y का। आप दूस एक बार फिर से क्लोजर दोनों पे अप्लाई कर दो तो ये भी क्लोजर, यहाँ पे डबल टाइम क्लोजर, ये आपका डबल टाइम क्लोजर करोगे तो आपकी जो प्रॉपर्टी है यहाँ पे सिंगल टाइम क्लोजर के इक्वल आ जाएगी।
Because for the close set आपका जो ए क्लोजर होता है वो ए के इक्वल होता है, ठीक है। उसके बाद जब इसी तरीके से जब आप ए क्लोजर के का क्लोजर करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ए क्लोजर आ जाएगा। इन दिस केस जो आपका जो z है वो तो बिलोंग कर रहा है किसमें, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आप लेट करके चले थे, यहाँ पे जो x है वो आपका सिंगलटन x के क्लोजर में तो बिलोंग कर रहा है, पर और ये जो आपका और ये जो है आपका वो तो इसका सबसेट है। अगर z जो है इसमें बिलोंग कर रहा है फिर तो इसमें भी बिलोंग करना चाहिए क्योंकि ये तो इसका सबसेट है, बट हमने ऊपर क्या लिख मेंशन किया कि ये इसमें बिलोंग नहीं कर रहा क्योंकि आपस में इक्वल ही नहीं है। तो हमें क्या मिल गया, which is not true by the choice of Z। हमने z को जिस तरीके से चूज़ किया था उसके अकॉर्डिंगली हमें ये जो, जो चीज़ मिल रही है वो गलत मिल रही है। हेंस जो आपका x है वो इसमें बिलोंग नहीं करेगा। अब हमने g को ही ले लिया, g कैसा, जैसे कि आपका ये आपका टोपोलॉजिकल स्पेस है। अब हमने एक टोपोलॉजिकल स्पेस x ले लिया, यहाँ पर आपका ये जो सिंगलटन y का जो क्लोजर है वो यहाँ पर होगा, उसके कॉम्प्लीमेंट को हमने ले लिया g। अब जैसा कि हमने बोला था कि x जो है इसमें बिलोंग नहीं कर रहा, तो x कहाँ पर बिलोंग करेगा, यहाँ पर बिलोंग करेगा। तो वही सेम चीज़ लिखी हुई है, आगे देखते हैं थ्योरम। यहाँ पर जो आपका x है वो जी में बिलोंग कर रहा है, आपका y जो है इसके सिंगलटन क्लोजर ऑफ y में बिलोंग कर रहा है तो जी में बिलोंग नहीं करेगा, और ये शो करता है कि जो x है वो टी नॉट, एक्स टॉर जो है आपका टी नॉट स्पेस है। अब आगे जो थ्योरम में बोला गया है वो ये है कि यहाँ पर आपका y बिलोंग कर रहा है, यहाँ पर नहीं बिलोंग कर रहा, मतलब इसके कॉम्प्लीमेंट में आपका y नहीं बिलोंग कर रहा। आपका जो ये सिंगलटन सेट होता है वो आपका एक ओपन सेट होता है जिसमें आपका एक एलिमेंट y बिलोंग कर रहा है और x बिलोंग नहीं कर रहा। यहाँ पर आपका x जो है वो एलिमेंट बिलोंग नहीं कर रहा बल्कि वो इसके कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग कर रहा है। तो आप और आपकी टी नोट की स्पेस की डेफिनेशन भी यही होती है। तो एट लास्ट जो है थ्योरम का।